दोस्तों, मैंने जब ये चैनल शुरू किया था, तब मैंने कुछ ASMR वीडियोस देखे थे फॉरेन के keyboard के चैनल के, और मुझे तब से ही जो है ये एंथुसियाज्म अंदर जगह। मैं ढूंढ रहा था इंडिया में कोई और है कि नहीं, तो मुझे कुछ खास नहीं दिखा। अट्रैक्टिव जो साउंड है वो कैसे मिलता है किसी keyboard में मुझे अभी तक उतना अच्छा पसंद नहीं आया था जितना आज के keyboard में पसंद आया है। EPOMAKER एक ब्रांड है, इनफैक्ट बहुत रिनाउंड ब्रांड है, keyboard मेकिंग में बहुत दिनों से है और बहुत अच्छे कीबोर्ड्स बनाते हैं। उन्होंने हमें keyboard रिव्यू करने के लिए भेजा है। मेरी कुछ कहने से पहले आप पहले इसका साउंड सुनो, एक छोटा सा साउंड टेस्ट ये रहा। ये जो keyboard है ये EPOMAKER तो बना रहा है, लेकिन इसे ओला के साथ कोलैबोरेशन में बनाया है। अब इसीलिए इसका नाम है EPOMAKER x AULA F99। Sound तो अच्छा करता ही है, लेकिन इसके अलावा भी इस keyboard में बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो बहुत इंटरेस्टिंग हैं। लेकिन दोस्तों, इससे पहले कि इस एपिसोड में और आगे फर्दर प्रोसीड करें, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है, उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि इस चैनल को इसी तरीके से अनबाइस्ड बनाए रखने के लिए ये एक चीज बहुत जरूरी है। और साथ ही दोस्तों, इस चैनल को इसी तरीके से अनबाइस्ड बनाए रखने के लिए आप डायरेक्टली भी आप मदद कर सकते हो। कोई प्रोडक्ट लेते हो Amazon वगैरह से, या सोचते हो कि ऐसा कोई प्रोडक्ट लेना है जिसमें मेरी मदद चाहिए, तो मैं उसमें जो है कुछ कंट्रीब्यूशन करके आपको वो प्रोडक्ट दिलाऊंगा। रिव्यू करते हैं साथ में, इससे ये चैनल जो है अनबाइस्ड भी बना रहेगा, कम्युनिटी के लिए बेनिफिट भी होगा और आपका प्रोडक्ट भी बन जाएगा। और साथ ही जैसे ही ये रिव्यू खत्म होता है, मैं वो प्रोडक्ट जो है जल्दी से जल्दी आपके पास शिप कर दूंगा एक सरप्राइज गिफ्ट के साथ। That's being said, चलिए आज बात करते हैं EPOMAKER x AULA F99 की बात tech box hindi के साथ। तो चलो सबसे पहले शुरू करते हैं इस खूबसूरत keyboard के बिल्ड क्वालिटी से। देखो, बॉडी टू वेट रेशियो की बात करें, 1163 ग्राम टू बी प्रिसाइज यहाँ पे आपको इस keyboard का वेट देखने को मिलता है। पूरी बॉडी जो है आप गेस कर सकते हो पीवीडी से बनी हुई है, बहुत ही हाई ग्रेड पीवीटी यानी कि FR4 series का पीवीटी यहाँ पे यूज किया गया है। और अगर साथ ही लाइटिंग की बात कर ले, लाइटिंग बहुत अच्छी है, बहुत सोबर है, बहुत ब्राइट है, विविड है, सैचुरेटेड है। एक जो है आपको बार लाइटिंग भी देखने को मिलेगी। अब ये जो है अलग अलग तरीके से डिनोमिनेशन अलग अलग चीजों को करती है, जिसकी बात हम आगे करेंगे। अब ये जो keyboard है दोस्तों, ये आता है 96% यानी कि 1800 कॉम्पैक्ट फॉर्म फैक्टर के साथ। फुल साइज keyboard का जो मजा है वो आपको छोटे साइज में देखने को मिल जाता है। अच्छा, अब इस keyboard की जो विविडिटी, सैचुरेशन, ब्राइटनेस की मैं बात कर रहा था, वो इसीलिए इतना ज्यादा लगता है क्योंकि यहाँ पे जो आप लाइटिंग देख रहे हो, ये सारे के सारे जो है आपको नॉर्थ फेसिंग लाइटिंग आपको देखने को मिलता है। तो देखो, ग्रूव्ड डिजाइन देखने को मिलता है, बहुत प्रीमियम लगता है। इनफैक्ट जहां पे मेटल का यूज किया गया है वहां पे भी आपको जो है शाइन कट आपको देखने को मिलेगा। इवन इसका जो फॉन्ट्स है वो भी काफी इंटरेस्टिंग है। तीन तरह के फॉन्ट यहाँ पे यूज किया गया है, तीन तरह के कलर्स इस keyboard में यूज किया गया है। और अगर बात करें keyboard के पीछे, तो यहाँ पे आपको बड़े बड़े अच्छे रबर ग्रिप्स देखने को मिलते हैं, डबल साइज के इंक्लिनेशन क्लिप देखने को मिलता है। और अगर पीछे बात करें तो यहाँ पर भी आपको अलग अलग पोर्ट्स देखने को मिल रहे हैं। एक तो चार्जिंग पोर्ट हो गया आपका, एक डोंगल लगाने के लिए हो गया, और एक ऑन ऑफ करने और ब्लूटूथ में और वाईफाई में टॉगल करने के लिए बटन हो गया। और अगर बात करें केबल की, तो यहाँ पे आपको डिटैचेबल केबल ऑफकोर्स देखने को मिलता है, 1.6 मीटर का पीवीसी वाला केबल आपको देखने को मिलता है। और सबसे प्रीमियम क्या है इनमें, सबसे प्रीमियम है इनके स्विच सिस्टम, इसके की कैप्स और इसका पीसीबी प्लेट, जिससे ये keyboard बना है, जो कि इस keyboard की जान है। अगेन आपको पीवीटी की कैप्स देखने को मिलेगा, इंडस्ट्री का एपेक्स लेवल का जो पीवीटी की कैप्स है वही की कैप्स आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। की कैप के नीचे आपको जो स्विच देखने को मिल रहा है वो भी आपको बहुत अच्छे कंपनी का देखने को मिल रहा है। लियोबॉग का आपको ग्रेवुड V3 switch आपको देखने को मिलता है। थ्री पिन वाला स्विच सिस्टम है, एपेक्स लेवल का स्विच है दोस्तों, इससे बेहतर कुछ नहीं आता है। और साथ ही यहाँ पे ये जो स्विचेस है ये हॉट स्वैपेबल स्विच है, तो इसके ही इक्विवेलेंट गेट्रॉन हो सकता है, चेरी हो सकता है, इन स्विचेस को आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। और अगर बात करें ये ल्यूबॉग के ग्रेवुड V3 switches की, तो ये जो है प्रील्यूब्ड है, आपको फैक्ट्री से ही ल्यूब होकर ये स्विच आ रहे हैं। लेकिन सिर्फ ल्यूब करने से ही स्विच आपको ये साउंड नहीं आ सकता, उसके लिए कई सारी चीजें करनी पड़ती है keyboard में, जो कि फैक्ट्री से कंपनी आपको ऑलरेडी करके दे रही है। तो keyboard में आपको एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि पांच लेयर का एकॉस्टिक फोम लगा हुआ देखने को मिलता है विथ गैस्केट माउंटिंग। अब ये जो चीज है ये हर एक जो छोटे छोटे साउंड है उसको एब्जॉर्ब करके एक बेसियर, एक थॉकियर साउंड इस keyboard से आपको प्रोवाइड कराएगा। अब यहाँ पर अगर थोड़े से मटेरियल की बात कर लूं तो यहाँ पे आपको I X P under shaft pads देखने को मिलता है। उसके बाद आपको पोरॉन साउंड एब्जॉर्प्शन कॉटन भी देखने को मिल रहा है। ये जो पैडिंग है ये आपको keyboard के बेस में देखने को मिलेगा और साथ ही जो है इसके ऊपर आपको सिलिकॉन बॉटम पैडिंग भी देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पे जो स्टेबलाइजर्स हैं, आप पहले स्पेस बार का साउंड सुनो। अब ये जो साउंड है स्पेस बार का, ये इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ पे हर एक बड़े वाले जो स्विचेस हैं उस पर जो स्टेबलाइजर लगी हुई है वो प्रील्यूब्ड आ रही है, मतलब स्टेबलाइजर पे भी आपको काम नहीं करना है। अच्छा, अब अगर स्विच पे अगेन थोड़ा सा ध्यान दे तो यहाँ पे जो आपको स्विच का जो एक्चुएशन फोर्स लगने वाला है वो 40 जी का लगने वाला है और जो ट्रैवल डिस्टेंस होने वाला है वो 0.3 mm का होने वाला है। ग्रे स्विच है, लीनियर वाला है, एफपीएस गेमिंग करना है। मैं तो ये कहूंगा दोस्तों ये keyboard जितने देर मेरे सामने रहता है उतनी देर विदाउट एनी टाइपिंग मैं इसको दबाते रहता हूँ, इतना सूदिंग है इसका साउंड। चलिए अब keyboard के फीचर्स की बात कर लेते हैं। देखो gamingkeyboard है तो सारी वो फीचर्स आपको देखने को मिलेगा जो कि किसी keyboard में आप अमूमन एक्सपेक्ट करते हैं। For example Windows lock button यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, मल्टीमीडिया हॉटकीज का सपोर्ट देखने को मिलता है। पूरे keyboard पर आपको एंटी घोस्टिंग और एंटी रोल ओवर देखने को मिल जाएगा। थ्री मोड्स ऑफ कनेक्टिविटी जैसे मैंने बताया यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। एक्सेस कैसे करना है वो मैं बता देता हूँ। टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज का जो डोंगल वाला कनेक्शन है उसे एक्सेस करने के लिए फंक्शन प्लस टिल्ट को आपको एक्सेस करना होगा। अगर ब्लूटूथ डिवाइस में कनेक्ट करना है तो फंक्शन प्लस वन, टू और थ्री जो बटन है तीन अलग अलग डिवाइस में साइमल्टेनियसली कनेक्शन लेता है। और साथ ही अगर ब्लूटूथ की बात करें तो यहाँ पे आपको दो वर्जन देखने को मिलता है, 5.0 और 3.0, और ये ऑटोमेटेड कनेक्शन ले लेता है। अगर आपके आसपास जो ब्लूटूथ डिवाइस होगा तो उसमें आप इस keyboard को जो है डिस्कवर कर पाओगे। कोई दिक्कत होती है अगर आपको डिफॉल्ट सेट करना है या फिर कनेक्शन में कोई लैग आपको देखने को मिलता है, वैसे हमें तो नहीं देखने को मिला, लेकिन अगर मिलता है फ्यूचर में तो उसके लिए फंक्शन प्लस एस्केप बटन है जो कि पूरे keyboard को डिफॉल्ट में सेट कर देगी। अच्छा, अगला सवाल दोस्तों कि ये keyboard जो है किन किन प्लेटफॉर्म्स को सपोर्ट करने वाला है। देखो एंड्रॉइड को करेगा, विंडोज को करेगा, मैक को करेगा, आईओएस को करेगा, कोई चीज नहीं छोड़ी है इन्होंने। और अगर बात कर ले आरजीबी के रंगीनियों की, देखो पूछने वाली बात ही नहीं है, आरजीबी पर की आरजीबी सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। 16 लाइटिंग मोड आपको देखने को मिलता है, फंक्शन प्लस स्लैश से जो है बैकलाइट को आप टॉगल कर सकते हो। और रह गई बात लाइट बार की, जो आपको साइड में देखने को मिल रहा है उस पर भी कस्टमाइजेशन पॉसिबल है। फंक्शन प्लस राइट शिफ्ट को दबाओगे तो यहाँ पे जो है इफेक्ट्स चेंज होंगे। यहाँ पे इस लाइट बार का मेन काम है आपके बैटरी की कैपेसिटी को इंडिकेट करना। फॉर एग्जांपल इस keyboard की बैटरी अगर फुल चार्ज होती है तो आपको यहाँ पे जो लाइट बार है वो ग्रीन कलर में दिखेगी, एंड अगर आपके keyboard के बैटरी का जूस अगर कम होता है तो यहाँ पे जो है ये लाइट रेड कलर में जलेगी। और अगर बात करें अब बैटरी कैपेसिटी की दोस्तों, यहाँ पे आपको जो है 8000 एमएएच की बैटरी देखने को मिलती है। तो ओवरऑल बैटरी बैकअप के मामले में ये keyboard जो है one of the best keyboard होने वाला है। अच्छा, इन सारी चीजों के बाद एक अच्छे हार्डवेयर के साथ एक अच्छे सॉफ्टवेयर का सम्मिश्रण भी बहुत जरूरी है। यहाँ पे आपको बढ़िया सॉफ्टवेयर भी देखने को मिलता है। सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहली चीज मैं बता दूं, कोई भी एंटीवायरस आपने इंस्टॉल कर रखा है उसे अनइंस्टॉल करने की या बंद करने की आपको जरूरत नहीं पड़ने वाली। लेआउट यूजर फ्रेंडली है, बहुत ही नीट एंड क्लीन है। अगर बात करें की कस्टमाइजेशन की, हर एक कीज के ऊपर आपको अलग अलग कस्टमाइजेशन लेवल देखने को मिलेगा, अलग अलग लेयर्स ऑफ कस्टमाइजेशन यहाँ पे मुमकिन है। मैक्रोस जो है आप यहाँ पे डेफिनेटली रजिस्टर कर पाओगे। साथ ही अगर बैकलिट की बात करें, 16 लाइटिंग मोड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, कस्टम लाइटिंग मोड भी देखने को मिलेगा, लाइटिंग को बंद करने का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा। और इतना बढ़िया keyboard है तो लाइट सिंक के बिना कैसे मजा आएगा, डिस्को लाइटिंग कह लो या फिर आपको साउंड के साथ रिएक्ट करने वाला लाइट कह लो, तो वो सारी चीजें आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। दस लाइटिंग मोड यहाँ पे आपको अलग से देखने को मिलता है, बहुत खूबसूरत लगता है। अच्छा, ये तो बात हो गई इस keyboard की सारी अच्छी चीजों की। अब बात करते हैं क्या वो चीजें हैं जो इस keyboard में और बेहतर हो सकती थी। देखो मेरे हिसाब से तो ये keyboard मेरे ड्रीम keyboard के बहुत करीब है और मेरे हिसाब से यहाँ पे मुझे कुछ भी ऐसा देखने को नहीं मिला जो कि मैं वाकई कह सकता हूँ, पिन पॉइंट करके कह सकता हूँ कि इसमें सुधार हो सकता है। स्पेशली जब इसका आप रेट सुनोगे उस हिसाब से मेरे पास इसके लिए कोई भी कंप्लेन नहीं है। वैसे इस keyboard का एक छोटा सा मैं कह सकता हूँ, एक छोटा सा प्रॉब्लम ये है, ये keyboard जो है सबसे पहले इंडियन बायर्स के लिए इंडिया में अवेलेबल होना और उसका स्विफ्ट शिपिंग होना वो कर सकती है कंपनी। वैसे इसका जो प्राइस है दोस्तों वो seven thousand five hundred and twenty seven rupees है। इसके अलग अलग बाइंग लिंक्स आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, जहां से सबसे सस्ता मिले एज यूजुअल वहीं से खरीद लेना। और एक बार खरीद लिया और इतना बढ़िया सा keyboard अगर आप अपने डेस्क के ऊपर सजा रहे हो तो पिक्चर जो है जरूर मुझे भेजना, क्योंकि मैं जो है उसे उठाकर सीधा वोटिंग पे लगाऊंगा, इंस्टा पे लगाऊंगा, यूट्यूब पे लगाऊंगा। जिसको सबसे ज्यादा वोट मिलेगा, जिसको सबसे ज्यादा प्यार मिलेगा, उसे मिल जाएगा मेरी तरफ से एक फ्री डोमिनोज का वाउचर। जरूर बताना नीचे कमेंट में आज का वीडियो आपको कैसा लगा।